नमस्कार दोस्तों मनवीन स्वागत करता हूँ आप सभी का NBT Life में दोस्तों हस्त रेखा शास्तर के नुसार आपके हाथ की उंगलियों के बीच जो gap होता है उससे आपके जीवन के कई राज खुल सकते हैं खासकर आपको अपनी आर्थिक इस्तिति का पता इन gaps से चल सकता है आए विस्तार से उंगलियों के बीच इन gaps के बारे में जानते हैं तो दोस्तों अगर आपके हाथ में तरजनी और मध्यमा उंगली के बीच में gap है तो ये दर्शाता है कि आपको अर्ली लाइफ यानि कि अपने बच्पन में आर्थिक तंगियों का सामना करना पड़ा होगा साथ ही इन दोनों उंगलियों के बीच का gap ये भी दर्शाता है कि आपका स्वास्थे भी बच्पन में बहुत अच्छा नहीं रहा होगा जिसके कारण आपको अपने स्वास्थे पर भी काफी खर्च करना पड़ा होगा या आपके माता पिता को आपके स्वास्थे पर खर्च करना पड़ा होगा वहीं दोस्तों अगर मध्यमा और अनामिका उंगली के बीच gap दिखाई देता है तो ये अच्छा संकीत नहीं माना जाता इसका अर्थ होता है कि आपको अपनी जवानी में आर्थिक तंगी का काफी सामना करना पड़ सकता है इसलिए आपको धन से जुड़े मामलों को लेकर काफी सावधान रहना चाहिए आपको अपने धन को संचित करना चाहिए और ज्यादा दोस्ती यारी से भी आपको दोर रहना चाहिए नहीं तो आपका आर्थिक पक्ष बहुत डगमगा सकता है वहीं दोस्तों अगर किसी व्यक्ति की अनामिका उंगली और कनिष्था उंगली के बीच में गैप है तो ये दर्शाता है कि उनको अपने अंतिम समय में यानि की बुढ़ापे के दौरान आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है ऐसे में इन लोगों को अपनी जवानी में धन संचित करके रखना चाहिए ताकि उनके बुढ़ापे में धन काम आ सके दोस्तों अगर आपकी उंगलीओं के बीच भी गैप है तो ये आपके आर्थिक पक्ष के लिए अच्छा संकेत नहीं माना जाता इसलिये आपको धन के मामलों को लेकर सतरक रहना चाहिए और साथ ही कुछ उपाय भी आपको करने चाहिए आप उपाय के तौर पर माता लक्षमी की पूजा कर सकते हैं इसके साथ ही कनक धारास्तोत्र का हर शुक्रुवार को पाठ करने से भी आपको लाप्राप्त होगा और आपकी आर्थिक स्थित्थी अच्छी बनी रहेगी इन उपायों के अलावा आप भगवान गणेश जी की पूजा प्रति दिन करें तो आपको धन की प्राप्ति हो सकती है साथ ही ऐसे लोगों को घर में श्रीयंत्र की स्थापना भी करनी चाहिए इससे भी उनको लाप्राप्त होता है वहीं दोस्तों जिन लोगों की उंगलियों के बीच गैप नहीं होता यह बहुत शुब संकीत होता है इसका आर्थ होता है कि ऐसे लोग धन के मामले में काफ वहीं अगर आपकी उंगलियों के बीच गैप है तो आपको सोच समझ कर अपने जीवन में धन खर्श करना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा धन संचित करने की कोशिश करनी चाहिए तो दोस्तों अम्मीद करता हूँ कि आपको हमारे द्वारा दी गई या जानकारी पसंद आई होगी ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और देखते रहें न्बीटी लाइव नमस्कार